यार पचास से साठ हजार रुपए की रेंज gaming laptops के लिए वैसे तो बिल्कुल ही एंट्री लेवल प्राइस पॉइंट है, बट इसके बावजूद अगर आपको 1080p level की एडिटिंग करनी है या 1080p level की गेमिंग करनी है या कोई भी मॉडरेट लेवल के सीपीयू जीपीयू इंटेंसिव टास्क करना है, then पचास से साठ हजार रुपए की रेंज के लैपटॉप्स आपकी इन इंटेंशंस को फुलफिल करने में कैपेबल है, बशर्ते आप अपनी नीड के हिसाब से लैपटॉप लो। Because GPU CPU की वेरिएशंस आपको इस प्राइस रेंज में बहुत मिलती है। लाइक थर्टी फिफ्टी वाला लैपटॉप भी है बट उनमें चिपसेट वीक है, ट्वेल्थ जनरेशन वाले लैपटॉप भी है बट उनमें फिर जीपीयू वीक है। यार सब अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे दोस्तों। इन this video मैं आपको पांच best gaming laptop बताने वाला हूं जो कि आपको 50 से 60,000 रुपीस के बीच में मिलेंगे एंड करंटली इस प्राइस रेंज में लिस्ट के इंक्लूडेड लैपटॉप सबसे ज्यादा value for money options है। Lenovo ideapad Gaming 3 है लिस्ट का पांचवा लैपटॉप एंड पचास से पचपन हजार रुपए के आसपास का एक ऑलमोस्ट परफेक्ट लैपटॉप है। ये कमी गेमिंग लुक्स की है। ये लैपटॉप यार एक कॉम्बो है, ना तो इस लैपटॉप पे आपको प्रॉपर गेमिंग लुक्स मिलते हैं और ना ही ऑफिस लुक्स वाला लैपटॉप है। Thin laptop and gaming laptop दोनों का kind of combo look Lenovo ideapad Gaming 3 आपको ऑफर करता है। लुक्स भले ही कंबाइंड हो बट performance इस लैपटॉप की प्रॉपर गेमिंग वाली है। 50,000 के आसपास में मिलने वाला best chipset that is Ryzen 5 5600H chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। एट जीबी की सिंगल चैनल रैम है और रैम को आप सिक्सटीन जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की आपको मिलती है एसएसडी। एसएसडी इस लैपटॉप में सैडली अपग्रेडेबल नहीं है बट आप टू टीबी तक की एचडीडी इस लैपटॉप में रेट्रोफिट कर सकते हो। इस लैपटॉप में आपको जीटीएक्स 1650 जीपीयू मिलता है, 15.6 इंचेस का फुल एचडी, एक प्रॉपर आईपीएस पैनल display वाला लैपटॉप है। रिफ्रेश रेट आपको 120 हर्ट्ज की मिलती है। एडिशनली इस लैपटॉप में आपको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन मिलती है। मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन आप इतना समझो कि आपका मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड लैपटॉप ज्यादा रफ एंड टफ है। यार ओवरऑल एक काफी अच्छा लैपटॉप है बट मेरे हिसाब से दो कमियां हैं। सबसे पहली तो है लुक्स की, अब वो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है बट मेरे हिसाब से यार एक gaming laptop में गेमिंग लुक्स तो मिलने चाहिए। एंड दूसरी एक माइनर कमी है रिफ्रेश रेट की। 120 हर्ट्ज की आपको रिफ्रेश रेट मिलती है एंड इस प्राइस में आराम से 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले gaming laptops अवेलेबल है। बट यार ये सही में नेट पिकिंग है। ओवरऑल आइडियापैड गेमिंग का ये वेरिएंट 50,000 के आसपास में एक बहुत ही अच्छा कंसिडरेबल ऑप्शन है। 52 से 53,000 रुपीज का ये लैपटॉप आपको मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, लिस्ट में मैं आपको जितने भी gaming laptop बता रहा हूँ इन सब की बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, so you can check them out if you are interested. दोस्तों ये अपकमिंग लैपटॉप एक बहुत ही अच्छा value for money and power efficient laptop option है। एएमडी के हंगरी पावरफुल सीपीयू के बजाय इंटेल का i5 11400H chipset इस लैपटॉप में आपको मिलता है। Ryzen 5 and i5 11 जन में performance गैप यार बहुत ही मिनिमल है, लगभग ना के बराबर performance गैप है, बट पावर एफिशिएंसी में i5 11400H एक अपर हैंड होल्ड करता है। एट जीबी की आपको मिलती है DDR4 RAM, RAM sixty four GB तक अपग्रेडेबल है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की मिलती है M dot two S S D, one TB तक आप एस एस डी भी लगा सकते हो एंड टू टीबी तक की एचडीडी का एक्सपेंशन स्लॉट इस लैपटॉप में मौजूद है। यार this laptop is highly upgradable and cost cutting कहीं नहीं करी गई। इस लैपटॉप में आपको 15.6 इंचेस का full HD IPS level display मिलता है एंड रिफ्रेश रेट भी 144 हर्ट्ज की है। ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। 1650 जीपीयू भी आपको मिलता है। इन सब चीजों के साथ एमएसआई की ब्रांड वैल्यू है एंड ये लैपटॉप केवल 1.8 केजी का है। एक gaming laptop के हिसाब से इस लैपटॉप का वेट भी काफी एक्सेप्टेबल है। ऊपर से हीट होने का सवाल ही नहीं उठता एज एमएसआई के gaming laptops के कूलिंग मैकेनिज्म बिल्कुल एक तरफा ही होते हैं। ओवरऑल यार it's a परफेक्ट गेमिंग लैपटॉप जो कि आपको 52,000 रुपीज कॉस्ट करेगा। दोस्तों इस अपकमिंग लैपटॉप की ब्रांड वैल्यू एक नंबर है एंड रीसेल वैल्यू भी बहुत सही है। मैं बात कर रहा हूँ एचपी के लैपटॉप्स की and in this case we have HP Victus gaming laptop Ryzen 5 5600 H chipset आपको मिलता है। हेक्सा कोर चिपसेट है ये। 8 जीबी की सिंगल चैनल रैम है। रैम को आप 32 जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। 512 जीबी की आपको मिलती है एसएसडी, 1 टीबी तक की एसएसडी एंड 2 टीबी तक के एचडीडी का एक्सपेंशन स्लॉट इस लैपटॉप में अवेलेबल है। display में भी कमी नहीं है, कंपैरेटिवली थोड़ा बड़ा 16.1 इंचेस का full HD IPS level display आपको मिलता है। रिफ्रेश रेट भी 144 हर्ट्ज की है। जीपीयू आपको इस लैपटॉप में मिलता है एएमडी का RX 6500M and ये जीपीयू आपको 1650 से काफी बेटर performance निकाल के देता है, बट 3050 से थोड़ा वीक जीपीयू है ये। अपकमिंग लैपटॉप्स 3050 वाले हैं, दैट्स वाई ये लैपटॉप लिस्ट में थर्ड पोजीशन डिजर्व करता है। बाकी अगर आपको गेमिंग करनी है एंड आपका बजट बिल्कुल फिक्स 55 से 58,000 रुपीज के बीच का ही है, then instead of getting a 1650 laptop आप ये विक्टस ले सकते हो विद 6500M। आपको यार कंपैरेटिवली काफी बेटर performance मिल जाती है at a sensible price of 58,000। दोस्तों यहाँ से वो लैपटॉप शुरू होते हैं जिनमें आपको 3050 जीपीयू मिलता है and for future proof gaming अगर आपका बजट 60,000 के आसपास का है देन मैं आपको 3050 वाले लैपटॉप ही रिकमेंड करता हूँ। एज कंपेयर टू 1650, 3050 आपको फार बेटर performance निकाल के देगा। बट ऐसे भी अगर बेंचमार्क देखे देन हर एक मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल आप 3050 जीपीयू वाले लैपटॉप में खेल सकते हो ऑन एक्सेप्टेबल सेटिंग्स। एंड दोस्तों 3050 जीपीयू के साथ में आने वाला लिस्ट का दूसरा लैपटॉप है Asus का VivoBook Pro 15। It's a gaming cum office cum creators laptop. Office इसलिए बिकॉज ऑफिस लुक्स मिलते हैं आपको, गेमिंग इसलिए बिकॉज performance एक तरफा है एंड क्रिएटर्स इसलिए because it's a compact light weight laptop. इस लैपटॉप में आपको Ryzen 5 5600 H chipset मिलता है, 16 जीबी की आपको प्री इंस्टॉल्ड रैम मिलती है एंड रैम अपग्रेडेबल नहीं है। सच बताऊं तो रैम अपग्रेड करने की नीड भी नहीं है। 16 जीबी की RAM for this laptop is enough. 512 GB की आपको एसएसडी मिलती है। 15.6 इंचेस का एक फुल एचडी आईपीएस display इस लैपटॉप में आपको मिलता है एंड रिफ्रेश रेट है 144 हर्ट्ज की। फॉर गेमिंग performance इस लैपटॉप में आपको 3050 जीपीयू मिलता है, बट जैसा मैंने बताया it's a thin and light laptop. 3050 GPU इस लैपटॉप में आपको मिलता है, बट टीजीपी केवल 50 वॉट्स की है। हाँ, आपको कोई इतनी कम performance नहीं मिलेगी, but as compare to a normal 3050 इस लैपटॉप का 50 वॉट्स का 3050 आपको कंपेरेटिवली कम performance निकाल के देगा। इन सब चीजों के साथ आपको बैकलाइट कीबोर्ड मिलता है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, एमएस ऑफिस की लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मिलती है एंड एक 3050 वाला लैपटॉप होने के बावजूद केवल 1.8 केजी ये लैपटॉप वे करता है। जैसा मैंने आपको शुरू होते हुए बताया था, it's a gaming cum office cum creators laptop, आपको 61,000 रुपीज के आसपास का मिलेगा। दोस्तों at number 1 we have HP Victus and ये लैपटॉप भी 3050 के साथ ही आता है। इस लैपटॉप की प्राइस यार 68,000 के आसपास की थी, बट now डेज 63,000 के आसपास का मिलता है लैपटॉप एंड एक सिंगल कमी भी नहीं है इस लैपटॉप में। थर्मल्स, display, जीपीयू, सीपीयू सब कुछ विक्टस आपको बहुत सही ऑफर करता है। Ryzen 5 5600 H chipset है, 8 जीबी की रैम है, रैम अपग्रेडेबल अप टू 32 जीबी, 512 जीबी की एसएसडी है, 3050 जीपीयू मिलता है आपको जिसकी टीजीपी 75 वॉट्स है। अब यार पिछले वीवो बुक में 50 वॉट्स की टीजीपी वाला 3050 था, सो performance में आपको जो गैप मिलेगा ना वो काफी कंसिडरेबल होगा। बट यार ये लैपटॉप कंपेरेटिवली बड़ा है, भारी है एंड अच्छे थर्मल्स आपको ऑफर करता है। एंड वीवो बुक एक कॉम्पैक्ट लैपटॉप था दोनों लैपटॉप्स अपनी अपनी जगह अच्छे हैं, but this Victus is a powerful gaming laptop. Display is also very good, 16.1 inches का कंपैरेटिवली बड़ा display है, एक फुल एचडी display है एंड इट्स अ आईपीएस display. साथ ही 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट आपको मिलती है। Overall it's a perfect rough and tough gaming editing laptop जो कि आपको एग्जैक्टली 63,000 रुपीज कॉस्ट करेगा। तो यार ये वो सभी लैपटॉप्स हैं जो कि 50 से 60,000 रुपए की रेंज में आपको मिलते हैं and best in segment value offer करते हैं अपने बजट के अकॉर्डिंग। इस लिस्ट का आप कोई भी लैपटॉप ले सकते हो, all of these are worth it. बाकी अगर बजट बढ़ाने का सोच लिया देन दोस्तों राइट वाली वीडियो पे क्लिक करो। For now that's it for today's video and as always I will meet you in the next one.